ऐसे कैसे सफल होगा स्वाच्छ भारत का मेशन बीदी रात हुई बरसात में एक बेस्मेंट के अंदर भरा पानी चार पहिया वाहन डूबे नगर निगम क्षेत्र फिरोजाबाद क्लब चोरहा पेट्रूल पंप के बराबर का मामना बेस्मेंट मालिक का कहना चार साल से बंद है यहां का नाला नगर निगम कराया अगत नहीं हुई सुनवाई फिरोजाबाद नगर निगम ख्षेत्र फिरोजाबाद क्लब चोरहा पेट्रूल पंप के बराबर से स्थित एक बेस्मेंट में चार फायर धीलर वाहन खड़े थे बीती रात हुई बरसाथ के बाद इस स्पेस्मेंट में अपार जहबराव होने के कारणों चारों वाहन डुब गे जब सुबह यहां बेस्मेंट मालिक संजीर तपन आये तब जयात हुआ उन्होंने यहां आपने निजी व्यवस्था और अपने निवास्क शेत्र के पारशद मनोजताव की मदद से पानी निकलवाया वहन बताया कि यहां पिछले चार साल से नाला बन पद्दा हैं जिसके कारण पानी की निकाजी नहीं है ऐसी स्थिती में बरसात का पानी आफिर कहा जाएगा फिलहाल नगर निगम की ये बड़ी लापरवाही सामने आई है जिसको देखकर बस यहीं कह सकते हैं कि आफिर ऐसे कैसे सफल होगा स्वच्छ भारत का ये मिशन कि अफिर कि अब कि ये तरह की क्या परहेशाह करें विये song के या करें थाहा होगी है अक्यार सुक्ण है is पानी की निकालना के लिए लगवाई बैसमेंट में बैस में चार पार ही होई दूस्ध में व्यस्क्राही सोई तो यह बैस्मेंट पूरा जलमंगन हुआ जल मंगन होके इसमें जो कारें थी उनको हमें निकालने का मौका भी नहीं नहीं निकल वा रहे हैं वगल से नाला जा रहा है कि इसकी सफाई नहीं ती क्या मानते क्या है कि लात्री में से नाला चालू नहीं था और पानी बेख आ रहा था पूरा नाले की जो आपका जो नुकसान हुआ है वो नगा नगम की लापरवाई की वैसे हुआ है प्रशाबाद वासियों मत करें घर का बॉर्डर पारायो प्लोवीजन पहुचेगा आपके द्वारह निश्चित फिरोजाबाद के लोग घर पहुचाएंगे रासन का सामान हमारे लोग अब घर बैठे अपना किराने का सामान ओर्डर करें और एक से दो घंटे में सामान की डिलीवरी पाए संपर करें आए प्रोवीजन स्टोर मोबाइल नमबर साथ चार पांच दो जीरो नू साथ नू एक सातूर दाया